Hello students, this is RP VERMA। आप सभी का वेलकम करता हूँ MOTHER INDIA LAW CLASSES Sriganganagar में। आज आप लोगों के लिए एक टॉपिक लेके आया हूँ indian penal code 1860 का, और टॉपिक का नाम आप बोर्ड पे देख सकते हैं, territorial and extra territorial effect of Indian penal code. यानी कि जो भारतीय दंड संहिता है, indian penal code है, उसका विद इन टेरिटरी ऑफ इंडिया और बियॉन्ड टेरिटरी ऑफ इंडिया क्या एप्लीकेशन है। बच्चों, टॉपिक बहुत इजी है। इजी इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मुझे समझ में आ गया तो मेरे लिए इजी है, आपको समझ में आ जाएगा तो आपके लिए भी इजी है। जब तक कोई चीज़ हमें समझ नहीं आती वो हमारे लिए डिफ़िकल्ट रहती है, या तो हम उसे पढ़ते ही नहीं या फिर उसको समझने का प्रयास नहीं करते। हमने पढ़ा है, समझा है तो फिर वो हमारे लिए मुश्किल नहीं है। तो चलिए बच्चों, बात करते हैं हम indian penal code के territorial and extra territorial effect की, या सिंपल लैंग्वेज में आप इसे यूं भी कह सकते हैं कि एप्लीकेशन ऑफ आईपीसी क्या है। भाई indian penal code जो है वो कहाँ कहाँ एप्लीकेबल हो सकता है। जैसे मैंने आपको हिंदू लॉ की क्लास में एक छोटी सी बात बताई थी कि फैमिली लॉ की जब हम बात करते हैं तो जहां पे भी हिंदू चला जाए, हिंदू लॉ साथ साथ में जाएगा। बिल्कुल एक ऐसी कंसेप्ट बच्चों यहाँ पे भी है। आईपीसी जो बाउंड्री आपको मैप में दिखाई दे रही है इंडिया की, जरूरी नहीं है कि वहीं तक हो, आईपीसी इंडियन के साथ साथ चलेगी। बस इसी बात को हमें यहां समझना है। तो हम बेयर प्रोविजंस पढ़े हैं, सेक्शन 2 क्या कहता है, सेक्शन 3 क्या कहता है, सेक्शन 4 क्या कहता है। इससे पहले हम territorial एंड extra territorial का मतलब समझते हैं। ये बहुत इजी है और बहुत ज़रूरी भी है। भाई मैं अगर इंडियन टेरिटरी की बात करूं तो आप भाई मुझे, अ, मैं कोई ड्राइंग का टीचर नहीं हूं कि यहाँ पे इंडिया का मैप बना दूं। आप अपने जहन में लेके आइए इंडिया का मैप। मैंने यहाँ पे ये 3 सर्कल आप लोगों के सामने बना रखे हैं। थोड़ी देर के लिए इमेजिन कीजिए ये हमारा इंडिया का मैप है। तो बच्चों ये जो बाउंड्री आपको दिखाई दे रही है ये हमारे इंडियन टेरिटरी है। इसका मतलब इस बाउंड्री के अंदर अंदर का जो एरिया है दैट इज territorial इंडिया, वो हमारी टेरिटरी है। अब यहाँ पे एक और छोटी सी बात मैं आपको बता रहा हूँ, और ये प्लीज़ किसी को बताइएगा मत। जो यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन 1982, जिसमें territorial effects within the water, यानी कि समुद्र के अंदर आपके territorial जुरिस्डिक्शन कितना है उसके रिगार्डिंग प्रोविजंस बताए हुए हैं। अगर हम उस 1982 की कन्वेंशन की बात करें तो ये जो आपको इंडिया की बाउंड्री दिखाई दे रही है, इस बाउंड्री से हम बाहर चले जाएं, अब देखिए बड़ी काम की बात बता रहा हूं आपको। ये जो बाउंड्री आपको दिखाई दे रही है, इस बाउंड्री से अगर हम बाहर आते हैं, देखिए इस बाउंड्री से अगर हम बाहर आते हैं विद इन द सी, ये ध्यान रखिएगा हम बात सिर्फ वाटर की बात कर रहे हैं। अगर हम बाहर आते हैं, आपको पता है इस एरिया में हमारे जो है वो सिर्फ और सिर्फ वाटर है, तो इस वाटर में जब हम बाहर आते हैं तो 12 नॉटिकल माइल्स यानी कि 12 समुद्री मील, लगभग 22 किलोमीटर आपकी इंडियन टेरिटरी है। तो इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि फिजिकल टेरिटरी, जैसे मान लीजिए यहाँ पे गोवा है, बॉम्बे है, तो फिजिकल टेरिटरी तो हमारी ये है। इसके बाद में भी 12 नॉटिकल माइल्स जो है समुद्र में हमें दिखाई नहीं दे रहा, वो हमारी वर्चुअल टेरिटरी है, लेकिन हमारी ही है। तो इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि जब हम टेरिटरी ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो समुद्र के अंदर जो आपको फिजिकल बाउंड्री दिखाई दे रही है कि साहब बस ये यहां तक इंडिया है, उससे भी आगे 22 किलोमीटर यानी कि 12 न्यूटिकल माइल्स, 22 किलोमीटर याद मत रखिएगा, 12 न्यूटिकल माइल्स 12 समुद्री मील तक इंडिया ही है। तो जब भी हम ये बात करें, जैसे हम सेक्शन 2 के अंदर देखेंगे with in territory of India, तो with in territory of India का मतलब ये नहीं कि भाई ये गोवा है, ये बॉम्बे है, बॉम्बे है, ये कैलकाटा है, बस यहीं तक। इससे आगे भी अगर हम समुद्र की बात करें, नेक्स्ट कंट्री स्टार्ट हो रही है, तो ये प्रोविजन अप्लाई नहीं होगा। जैसे इंडिया के साथ में लगता ही पाकिस्तान है, इधर साथ में लगता ही चाइना है, वहां नहीं, we are talking about the sea, समुद्र की बात हो रही है, तो 12 नॉटिकल माइल्स तक भी आपका इंडिया ही है। तो अब अगर मान लीजिए आपसे पूछे कि गोवा से बाहर समुद्र में किस 20 किलोमीटर के एरिया में किसी ने किसी का मर्डर कर दिया, तो बताओ वो मर्डर कहाँ हुआ, विद इन इंडिया या बियॉन्ड इंडिया, भारत में या भारत से बाहर? भारत में, विद इन इंडिया। ये बात आप थोड़ी सी अच्छे से समझ लीजिएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि 12 नॉटिकल माइल्स तक अगर हम समुद्र में जाएं तो वो टेरिटरी है। अब उससे आगे चले जाओ उस 12 नॉटिकल माइल को अगर हम छोड़ दें तो फिर आपका बियॉन्ड इंडिया, भारत से परे की बात हो जाएगी, तो उसको हम बोलते हैं extra territorial. यानी कि अगर भारत की जो बाउंड्री आपको दिखाई दे रही है plus 12 nautical miles within the sea, वो आपकी territorial जुरिस्डिक्शन ऑफ आईपीसी है। और उससे बाहर अगर हम बात करें, चाहे हम कनाडा की बात करें, ऑस्ट्रेलिया की, अमेरिका की, किसी दूसरी कंट्री की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, नेपाल की बात करें, जो हमारी टेरिटरी से परे है वो आपका बियॉन्ड यानी कि extra territorial इफेक्ट माना जाएगा। तो पहले तो आपको ये बात समझनी है कि टेरिटरी और एक्स्ट्रा टेरिटरी का मतलब यहाँ क्या है। चलिए अब हम बात करते हैं कि अगर आईपीसी के अंदर सेक्शन वाइज चलें तो सेक्शन 2 क्या कहता है, सेक्शन 3 क्या कहता है, सेक्शन 4 क्या कहता है। अगर आपसे एप्लीकेशन ऑफ आईपीसी पूछा जाए तो सेक्शन 2, 3, 4 और इसके अलावा सेक्शन 5 भी हमारे काम का है, जो जनरली बच्चे नहीं पढ़ते। चलिए हम उसको भी डिस्कस करेंगे। हम पहले बात करते हैं सेक्शन 2 की। तो territorial और extra territorial का मीनिंग आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब आप देखिएगा ये इंडिया है, अभी मैं सिर्फ आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, उसके बाद में हम जो वेयर एक्ट की लैंग्वेज है उस पर चलेंगे। सेक्शन 2 ये कहता है एवरी पर्सन। अब यहाँ पे आप देखिएगा सेक्शन 2 के अंदर एवरी पर्सन, जिसको हिंदी में लिखा हुआ है हर व्यक्ति, और सेक्शन 3 एंड 4 में लिखा हुआ है एनी पर्सन। तो एवरी पर्सन और एनी पर्सन में क्या फर्क है? अगर हम यहाँ ग्रामेटिकली देखें, ग्रामेटिकली देखें तो एवरी पर्सन में भी कोई सर्टिफाई तो कर नहीं रहा भी कौन कौन है, एनी पर्सन में भी कोई सर्टिफाई नहीं कर रहा। लेकिन हम यहाँ लीगली देखेंगे बच्चों तो बहुत फर्क आपको मिलेगा। तो ये ध्यान रखिएगा, जब एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, जब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो फिर ये भी पूछा जाता है कि सेक्शन 2 जो है वो किसे इंक्लूड करता है। ऑप्शन में आ गया एवरी पर्सन, एनी पर्सन, फिर बी में आ जाएगा A and B above, D में आ जाएगा नन ऑफ द अबव। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखिएगा, सेक्शन 2 एवरी पर्सन की बात कर रहा है, section 3 any person, section 4 भी आपका एनी पर्सन की बात कर रहा है। तो पहले तो हम यहाँ पे इनका डिफरेंस समझते हैं। When I say every person will be punished under this code, every person, इसका मतलब ये है बच्चों कि यहाँ पे अगर हम किसी, किसी भी एवरी पर्सन, हर व्यक्ति, जब हम इसकी बात करें तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि चाहे वो एक नेचुरल पर्सन है यानी कि आपकी और मेरी तरह, चाहे वो एक लीगल पर्सन है, कोई कंपनी है, आर्टिफिशियल पर्सन है, कोई फॉर्म है, यानी कि कोई एसोसिएशन है, कोई कॉरपोरेशन है, चाहे वो रजिस्टर्ड है चाहे वो अनरजिस्टर्ड है। इसका मतलब नेचुरल पर्सन और आर्टिफिशियल पर्सन दोनों आपके एवरी पर्सन में शामिल है। इसका मतलब आप अगर मैं कोई क्राइम करते हैं तो भी इसमें आ जाएगा, कोई कंपनी क्राइम कर रही है, कोई फर्म क्राइम कर रही है, कोई सोसाइटी क्राइम कर रही है, कोई कॉरपोरेशन अगर क्राइम कर रहा है तो वो भी इसमें आ जाएगा। अब यानी कि नेचुरल और आर्टिफिशियल दोनों हो गए। अब नेचुरल पर्सन में आ जाओ, नेचुरल पर्सन भी दो तरह के हो गए, एक सिटीजन और एक नॉन सिटीजन। भाई आप और मैं तो इंडियन है, और अगर मान लीजिए कोई अमेरिका से यहाँ आया हुआ है, कनाडा से यहाँ आया हुआ है, ऑस्ट्रेलिया से यहाँ आया हुआ है, तो क्या वो भी इसमें इंक्लूड है? तो वो भी इसमें इंक्लूड है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, जब हम यहाँ एवरी पर्सन की बात कर रहे हैं तो इंडियन सिटीजन आ जाएंगे, फॉरेनर्स हैं वो आ जाएंगे, और जो आर्टिफिशियल पर्सन है वो आ जाएंगे। इसका मतलब जहां जिसे हम पर्सन कह सकते हैं वो सब आपके इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। कोई मेल या फीमेल का चक्कर नहीं है, कोई चाइल्ड या ओल्ड का चक्कर नहीं है, एवरी पर्सन। तो इसका मतलब बच्चों सेक्शन 2 के अंदर जो पर्सन की कंसेप्ट है वो काफ़ी वाइड है। अब आ जाएं यहाँ एनी पर्सन, तो देखा जाए तो खाली एनी पर्सन से आपको मीनिंग क्लियर नहीं होगा, पर जब आप सेक्शन 3 और 4 की लैंग्वेज पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि यहाँ एनी पर्सन का मतलब क्या है, जो या तो सिटीजन ऑफ इंडिया हो, इसका मतलब हम सब की बात नहीं कर रहे, एक लिमिटेड स्कोप हो गया, या तो सिटीजन ऑफ इंडिया हो प्लस ऐसा कोई पर्सन हो जो बाउंड बाय इंडियन लॉ हो। तो इसका मतलब ये हुआ कि भले ही वो नॉन सिटीजन है यानी कि फॉरेनर है, पर अगर उस पर भी इंडिया का लॉ एप्लीकेबल हो रहा है तो वो आपका यहाँ इंक्लूड हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे तो आपका सिटीजन नॉन सिटीजन दोनों है, यहाँ पे सिटीजन इंक्लूड है या जो बाउंड बाय इंडियन लॉ वो आपका इंक्लूड है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे एवरी पर्सन का स्कोप काफ़ी वाइड है, जबकि एनी पर्सन जो है सेक्शन 3 और 4 में उसका स्कोप थोड़ा लिमिटेड है। अब हम आते हैं सेक्शन 2 के अंदर। तो सेक्शन 2 जो है वो हमें कह रहा है एवरी पर्सन और विद इन इंडिया, यानी कि आपको जो टेरिटरी इंडिया की दिखाई दे रही है उस प्लस जो 12 नॉटिकल माइल्स आपका समुद्र का जो एरिया है उसमें अगर कोई अपराध होता है, समझिएगा बच्चों, अगर कोई अपराध होता है एनी ऑफेंस, तो यहाँ एनी ऑफेंस का मतलब क्या होता है, offence which has been defined under IPC. Indian penal code में अगर कोई अपराध हो रहा है और देखिए अंडर दिस कोड, इसी कोड में एप्लीकेबिलिटी है। अब यहां इसका मतलब ये हुआ कि मैं और आप इंडियन हैं, अगर हमने with in territory of India कोई ऑफेंस किया है तो हमारे ऊपर आईपीसी अप्लाई होगी। अगर कोई विदेशी आता है वो भी इस इंडियन टेरिटरी में अपराध कर रहा है तो उस पर भी आईपीसी अप्लाई होगी। अब यहाँ एक छोटी सी प्रॉब्लम है, जैसे मान लीजिए हमने एक कैनेडियन को यहाँ पे जुआ खेलते हुए पकड़ लिया, अब वो भाई कहते हैं जी हमारे वहाँ तो गैम्बलिंग कोई ऑफेंस ही नहीं। एक एग्जांपल दे रहा हूँ, I don't know कि वहाँ है कि नहीं, एक एग्जांपल दे रहा हूँ। या मान लीजिए कोई इंग्लैंड वाला यहाँ पे आ गया भाई, कोई ब्रिटिशर्स यहाँ पे आ गए और वो यहाँ पे अडल्ट्री में पाए गए। अभी तो अपने को पता है कि अडल्ट्री इज़ नो क्राइम, लेकिन जब आईपीसी अप्लाई हुई उसके हिसाब से अगर हम देखें फॉर एन एग्जाम्पल, तो वहाँ पे अब वो तो ये कह रहा है कि साहब हमारे इंग्लैंड में तो ये चीज़ ऑफेंस ही नहीं है। भाई इंग्लैंड में नहीं है, हमारे आईपीसी में तो है ना। तो दो बातें ध्यान रखनी है, एक तो ये कि वो with in territory of India किया गया है, और दूसरा उससे जो काम उन्होंने किया है वो इंडियन पेनल कोड में एक ऑफेंस है। बस हमें तो और कुछ नहीं देखना, आप कौन हो क्या हो हमें इससे कोई मतलब नहीं है। हमें तो ये देखना है कि आपने इंडियन टेरिटरी में ऐसा किया है और जो आपने किया है वो हमारे लिए एक ऑफेंस है। अब यहां पर देखिए एक आदमी है, उसने एक ऐसा एक्ट या ओमिशन यहां पे किया है, कार्य या लोप दोनों इसमें इंक्लूड है, जो इंडिया में कोई ऑफेंस नहीं है पर उसकी कंट्री में ऑफेंस है। मान लो कि कोई ऑस्ट्रेलिया या ऑस्ट्रेलियन यहाँ पे आ गया और उसने यहाँ जो है वो आ, कोई ऐसा काम कर दिया जो इंडिया में ऑफेंस नहीं है लेकिन उसके ऑस्ट्रेलिया में ऑफेंस है। भाई हमें क्या लेना देना, जब वो ऑस्ट्रेलिया में जाएगा तो ऑस्ट्रेलिया वाली गवर्नमेंट अपने आप संभालेगी, उसका कानून अपने आप देखेगा, हमें क्या लेना देना। हमें तो सेक्शन 2 में सिर्फ दो बातें ध्यान रखनी है, एक तो उसने इंडियन टेरिटरी में ये किया हो और दूसरा आईपीसी के अंदर वो एक ऑफेंस हो, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं। अब करने वाला चाहे नेचुरल पर्सन है चाहे लीगल पर्सन है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। चलिए अब बात करते हैं सेक्शन 3 की। तो सेक्शन 3 लैंग्वेज के हिसाब से अगर हम देखें तो इसके अंदर इन्होंने कहा है beyond India bound by Indian law. तो दो बातें हैं इसके अंदर, अगर आप इंडिया से परे कोई ऑफेंस कर रहे हैं या कोई ऐसा एक्ट कर रहे हैं जो इंडियन पेनल कोड में एक ऑफेंस है, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मान लीजिए अपन एक छोटा सा एग्जांपल यहाँ पे ये लेके हमारी आईपीसी के अंदर 300 में मर्डर डिफाइन किया हुआ है और 302 में उसका ऑफेंस है, यानी कि murder is an offence in India, ठीक है। अब अमेरिका में भी तो ऑफेंस है, ऑस्ट्रेलिया में भी वो ऑफेंस है। एक ऑस्ट्रेलियन ने एक अमेरिकन को कनाडा में मार दिया, समझिएगा, एक ऑस्ट्रेलिया वाले ने एक अमेरिकन को कनाडा में मार दिया। अब क्या यहां पे सेक्शन 2 अप्लाई होगा? सेक्शन 2 तो अप्लाई होगा ही नहीं क्योंकि ये बियॉन्ड इंडिया है। लेकिन 3 और 4 दोनों ही बियॉन्ड इंडिया के लिए, तो क्या यहाँ 3 और 4 में आएंगे? तो 3 जो है ये कहता है कि वो इंडियन लॉ से बाउंड हो या फिर इंडियन हो, क्योंकि जो इंडियन होगा सिटीजन होगा वो तो बाउंड ही होगा। अब ऑस्ट्रेलिया वाले ने अमेरिका वाले को मारा है तो दोनों इंडियन नहीं है, और किया भी कनाडा में है, तो फिर हमारे लिए क्या प्रॉब्लम है, करो तो करो, आपका कानून आपको संभालेगा। हमारे यहाँ वो चीज़ ऑफेंस नहीं है, उनका ट्रायल इंडिया में नहीं चल सकता। तो इसका मतलब सेक्शन 3 क्या कह रहा है, मैं अगर कहीं पे भी जा रहा हूँ, वर्ल्ड की किसी भी कोने में जा रहा हूँ, वहाँ जाके अगर मैं ऐसा कोई एक्ट या ओमिशन करता हूँ जो इंडियन पेनल कोड में एक ऑफेंस है, तो देखो दो बातें होगी बच्चों, एक तो ये कि मैं इंडियन लॉ से बाउंड हूँ, दूसरा ये कि मैंने ऐसा कोई एक्ट या ओमिशन किया है जो आईपीसी में एक ऑफेंस है, तो जैसे ही उस देश से मैं इंडिया में एंटर होऊँगा और जहाँ पे मैं पैर रखूँगा, बस यूँ समझ लीजिएगा कि वो लॉ मेरे साथ साथ ही चल रहा है और मुझे, मुझे यहाँ पे ट्रायल के लिए बाउंड किया जा सकता है। तो दोबारा समझिएगा, सेक्शन 3 सिर्फ हमें इतनी सी बात बता रहा है कि कोई भी पर्सन अगर इंडिया से बाहर गया है और वहाँ जाके उसने कोई ऑफेंस किया है, तो ऐसी सिचुएशन में उसके ऊपर इंडिया में ही ट्रायल हो सकता है, आईपीसी उस पर एप्लीकेबल होगी। यहाँ पे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता दूँ बच्चों कि सीआरपीसी का सेक्शन 188 और 189 वो आपका सेक्शन 3 से 3 ऑफ आईपीसी, ये ध्यान रखिएगा। सीआरपीसी का 188 और 189 देख लीजिएगा, यही बात जो आपके यहाँ, अ, सेक्शन 3 के लैंग्वेज में है वो 88 और 189 में दी हुई है। इसी तरह से एक्स्ट्राडिशन एक्ट आपका है 1962 का, जिसको अपन बोलते हैं प्रत्यर्पण विधि, ये आपका 1962 में आया था। और इसके अंदर भी ये था भाई अगर मान लीजिए कोई आदमी है जो भारत से बाहर भाग गया है, यहाँ नहीं कि भारत में कोई उसने ऑफेंस किया है और भारत के वो बाहर भाग गया है, तो अगर देखा जाए भारत में ऑफेंस किया तो सेक्शन 2 में ही एप्लीकेबल हो गया, लेकिन अब वो भारत से बाहर भाग गया है तो हम उसको वहाँ से पकड़ के ला रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे वो छुप रहा है, तो एक तरह से कहीं ना कहीं उसका जो ऑफेंस है वो कंटिन्यू हो रहा है और बियॉन्ड इंडिया भी वो चला गया है। तो एक्स्ट्राडिशन में यानी कि अगर किसी देश से हमारी प्रत्यर्पण संधि है, जैसे हमने अबू सलेम को पुर्तगाल से लिया था, तो अगर उसके साथ हमारी एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी है तो हम उसको ले सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये जो सेक्शन 188 है, 189 है सीआरपीसी का, और एक्स्ट्राडिशन एक्ट का जो सेक्शन 34 है, इन दोनों का रिलेशन आपके आईपीसी के सेक्शन 3 से है। अब हम बात करते हैं सेक्शन 4 की। सेक्शन 4 में भी आपकी बियॉन्ड इंडिया की बात हो रही है। सेक्शन 4 हमें ये कहता है कि अगर कोई भी इंडियन सिटीजन है, अगर कोई भी, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे इन्होंने एनी पर्सन लिखा है और वहाँ पे इसके कंपैरेटिव अगर हम बात करें तो सिटीजन की बात, तो इसका मतलब यहाँ पे एनी पर्सन में मैंने आपको एग्जाम्पल जरूर सिटीजन का दिए, लेकिन इन्होंने नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ एनी पर्सन का मतलब है which is bound by Indian law.
तो इसका मतलब भाई ऑब्वियस सी बात है, आज मैं इंडियन हूं तो बाउंड बाय इंडियन लॉ हो गया कि नहीं हो गया? तो इसका मतलब इस एनी पर्सन के अंदर सिटीजन इंक्लूड है। अब मान लीजिए कि हम इंडिया की कोई कंपनी है और उसने अपना एक हेड ऑफिस कनाडा में बना रखा है और वहां पे जो वर्कर काम कर रहे हैं, वहां पे जो एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, उन सबको इंडिया पे कर रहा है, उन सबको इंडिया ने अपॉइंट किया है, तो बताओ वो इंडियन लॉ से बाउंड हो गए कि नहीं हो गए? तो अब ऐसी सिचुएशन में भले ही वो उसी देश के लोग हो, पर हम उनको पे कर रहे हैं, हमारे लॉ से वो बाउंड है, या हमने किसी दूसरे कंट्री के लोगों को उस कंट्री में अपॉइंट किया हुआ है और हम उनको सैलरी दे रहे हैं, हमारे फंड्स उनके लिए जा रहे हैं और हमारे कंट्रोल में वो काम कर रहे हैं, तो वो बाउंड बाय इंडियन लॉ हो गए कि नहीं हो गए? ऐसे लोग भी अगर इंडिया से बाहर कोई ऑफेंस करते हैं तो अंडर सेक्शन 3 आईपीसी उन पे एप्लीकेबल होगी। तो इसका मतलब यहाँ पे एनी पर्सन के अंदर इंडियन सिटीजन भी आ गया और वो लोग भी आ गए जो बाउंड बाय इंडियन लॉ है। उसके बाद में देखिएगा जो सेक्शन 4 है हमारा, ये एक्चुअल में बच्चों तीन बातें बता रहा है। एक तो सिटीजन वाला कि अगर इंडिया का सिटीजन है और वो कहीं पे भी जा रहा है और वो कोई ऑफेंस कर रहा है तो आईपीसी उस पर एप्लीकेबल होगी, बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है। दूसरा, फिर यहाँ पे इन्होंने एनी पर्सन लिख दिया, लेकिन इसमें इन्होंने ये कहा है कि अगर कोई ऐसा जहाज है, कोई ऐसा वायुयान है, यानी कि एयरक्राफ्ट है, कोई शिप है जिस पे इंडियन फ्लैग लगा हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि अमेरिका में, अमेरिका के समुद्र में या अफ्रीका के समुद्र में हमारा एक जहाज खड़ा है पानी में, उस पे एक इंडियन फ्लैग लगा हुआ है, इसका मतलब वो इंडियन कंट्रोल में है। अब उस जहाज पे अगर कोई झगड़ा होता है, कोई मर्डर हो जाता है, तो क्या हमारी आईपीसी एप्लीकेबल होगी? अकॉर्डिंग टू सेक्शन 4 एप्लीकेबल होगी। भाई अमेरिका के समुद्र में एक्स ने वाई को मार दिया। अब मजेदार बात यह है बच्चों कि मारने वाला जो है वो अमेरिकन है और जिसको मारा गया वो कैनेडियन है, तो क्या ऐसी सिचुएशन में एप्लीकेबल होगा इन आईपीसी? बिल्कुल होगा, क्योंकि जो सेक्शन 4 का क्लॉज सेकंड है आपका, वो बिल्कुल ये क्लियर बोल रहा है कि ऐसा कोई जहाज है, ऐसा कोई एयरक्राफ्ट कोई आ, है हमारा जिसपे इंडियन फ्लैग है प्लस वो इंडिया में रजिस्टर्ड है, तो ऐसी सिचुएशन में हमारी आईपीसी एप्लीकेबल होगी। इसी तरह से आपका जो थर्ड क्लॉज है वो ये कह रहा है कि इंडिया से बाहर कहीं पे भी किसी भी कंट्री में अगर कोई पर्सन इंडिया के किसी कंप्यूटर रिसोर्स को टारगेट कर रहा है, जैसे मान लीजिए कि एक आदमी ने जापान में बैठे-बैठे हमारे यहाँ गंगानगर के एचडीएफसी बैंक के कंप्यूटर के डाटा हैक कर लिए, उसने कंप्यूटर हैक कर दिया, यहाँ की किसी साइट को हैक कर लिया, डाटा चोरी कर रहा है वो, तो वो वहाँ बैठा बैठा अगर यहाँ कंप्यूटर रिसोर्सेज पे अटैक कर रहा है तो ऐसे सिचुएशन में भी आपका सेक्शन 4 एप्लीकेबल होगा और वो आईपीसी यानी कि जैसे ही वो इंडिया में आता है तो जहाँ पे इंडिया में वो पैर रखेगा उसी ज्यूरिसडिक्शन के हिसाब से आईपीसी उस पर एप्लीकेबल हो जाएगी। तो एक बार आप देखिएगा, अब हम इसी चीज को सेक्शन वाइज पढ़ते हैं। तो देखिए सेक्शन 2 ये कहता है punishment of offences committed within India. तो ये देखिएगा, ये एक मैप मैंने बनाया है मेरे हिसाब से भी, इसको मान लीजिए ये इंडिया है, तो विद इन इंडिया हेडिंग अपन देखें punishment of offences committed of within India, इसका मतलब ये जो आपको टेरिटरी दिखाई दे रही है, मैंने एक प्लस चीज आपको बता दी जो बेयर एक्ट में आपको नहीं मिलेगी और मैक्सिमम वीडियोस में भी आपको नहीं मिलेगी, ठीक है। तो वो आपका जो territorial इफेक्ट है आपका इन द सी, समुद्र में 12 नॉटिकल माइल्स, और ये बहुत बार सिविल्स में भी पूछा जा चुका है, तो वो ध्यान रखिएगा। यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन 1982, 1982 की जो कन्वेंशन थी यूनाइटेड नेशंस की, उसके अंदर 12 नॉटिकल माइल्स जो है वो हमारा एक क्रिमिनल जुरिस्डिक्शन है। सिविल जुरिस्डिक्शन में भी मैं आपको ये बता दूं, थोड़ा सा आपकी नोटिंग के लिए है, हमारे इस सेक्शन का पार्ट नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। अगर मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट करता हूं समुद्र में और जो बाउंड्री है इंडिया की उसके 200 नॉटिकल माइल्स के अंदर अंदर है, 200 समुद्री मील, तो ये माना जाएगा कि मैंने भारत में ही किया है। ये मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी बता चुका हूं, अगर किसी ने कॉन्ट्रैक्ट की क्लासेस देखी है तो। यहां पे we are talking about criminal law only. तो अगर कोई क्राइम होता है, चाहे वो एक्ट की फॉर्म में हो, चाहे वो अमिशन यानी कि कार्य और लोप दोनों with in territory of India है, तो इसका मतलब ये आईपीसी उस पर एप्लीकेबल होगी। अब आगे देखिए अंदर क्या लिखता है ये, एवरी पर्सन, ये मैंने आपको बताया था एवरी पर्सन, तो एवरी पर्सन में आपका सिटीजन आ गया, नॉन सिटीजन आ गया, कोई भी एसोसिएशन है, चाहे वो रजिस्टर्ड हो चाहे वो अनरजिस्टर्ड हो, यानी कि आर्टिफिशियल पर्सन, वो सब आपके इसमें इंक्लूड हो जाएँगे। Every person shall be liable to punishment under this code and otherwise for every act or omission, not otherwise for every act or omission contrary to the provisions thereof for which he shall be guilty within India. इसका मतलब ये हुआ कि इस एक्ट में, ये जो हमारा कानून है, इसके प्रोविजंस के अगेंस्ट अगर कोई आप काम कर रहे हो, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप कोई ऐसा लॉ है जो इस आईपीसी में के अलावा है और उसके अंदर कोई बात अगर डिफाइन की हुई है और आप उस कानून के विरुद्ध जा रहे हो, उस कानून के आप अगेंस्ट जा रहे हो, तो आपका सेक्शन 2 एप्लीकेबल नहीं होगा। सेक्शन 2 एप्लीकेबल तभी होगा जब आपने कोई ऐसा एक्ट या ओमिशन किया है जो indian penal code के प्रोविजंस के अगेंस्ट हो। अब बात करते हैं सेक्शन 3, देखिए क्या कहता है, punishment of offences committed beyond but which by law may be tried within India. समझिएगा कि कोई चीज, ये आपको आपका इंडिया दिखाई दे रहा है, अगर हम इस इंडिया से परे, यानी कि हम यहाँ पे आ गए, हम यहाँ पे आ गए, हम यहाँ पे आ गए, कहीं पे भी हम इंडिया से बाहर अगर कोई ऑफेंस कर रहे हैं बियॉन्ड, ठीक है, उसके बाद में देखिए इन्होंने क्या लिखा है, which may be tried within India, जिसका ट्रायल कहाँ हो सकता है, इंडिया में हो सकता है। तो ये ध्यान रखिएगा बच्चों, ये जो आपको बाउंड्री दिखाई दे रही है ये इस 1200 नॉटिकल जो 12 समुद्री मील है इससे परे की बात हो रही है। चलिए अंदर क्या कहता है, एनी पर्सन, ये मैंने आपको बताया एनी पर्सन, तो यहाँ पे एवरी पर्सन है और यहाँ पे एनी पर्सन है। Any person liable by any Indian law, by any Indian law, इसका मतलब ये हुआ बच्चों, यहाँ पे सिर्फ आईपीसी की बात हो रही थी और यहाँ पे आपके इंडिया में जितने भी लॉज एप्लीकेबल हैं वो सब आगे। By any Indian law to be tried for an offence committed beyond India shall be dealt with according to the provisions of this code for any act committed beyond India in the same manner as if such act had been committed within India. इसका मतलब अगर आपने दो शर्तें हैं, पहली शर्त तो ये कि आपने भारत से परे, यानी कि ये जो टेरिटरी आपको दिखाई दे रही है इससे बाहर, इससे आगे जाके आपने कोई ऑफेंस किया है। दूसरी बात ये कि आपने जो ऑफेंस किया है जरूरी नहीं वो आईपीसी के प्रोविजंस के अगेंस्ट हो, भारत में लागू जितने भी कानून है उनमें से किसी के भी अगेंस्ट आपने किया है और उसकी पनिशमेंट दी हुई है तो ये आईपीसी आप पर एप्लीकेबल हो जाएगी। यानी कि ऑफेंस आपने किसी और से रिलेटेड किया है और उसको हम जोड़ आईपीसी से रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि सेक्शन 3 में आप मतलब I according to section 3 IPC आप पर अप्लाई हो जाएगी। अब यहाँ पे अपने को एक चीज और देखनी है भाई, कोई पर्सन अगर मान लीजिए ऑफेंस करके और बाहर भाग रहा है, भाई उसने ऑफेंस तो इंडिया में किया लेकिन अब इस टाइम वो ऑस्ट्रेलिया चला गया, तो बताओ हम क्या करेंगे? ऑफेंस तो उसने इंडिया में किया है तो इसका मतलब सेक्शन 2 एप्लीकेबल हो गया। अब वहां पे जाके वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है या वहां से जाके फिर उस चीज को यहां इंडिया में कवर करने की कोशिश कर रहा है, तो इसका मतलब अब दोनों चीजें एप्लीकेबल होगी। अगर वो इंडिया से ऑफेंस करके भागा है तो, तो सेक्शन 2 में आ जाएगा, पर इंडिया से ऑफेंस करके वो बाहर चला गया और अभी भी उसका ऑफेंस कंटिन्यू है तो फिर 2 कवर नहीं होगा, वो आपका सेक्शन 3 में कवर हो जाएगा।
बस यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि एनी पर्सन के अंदर वही लोग आएंगे जिन पे इंडियन लॉ एप्लीकेबल हो गया। अगर वो इंडिया से ऑफेंस करके भागा है, भले ही वो एक विदेशी हो, तो सेक्शन 2 में आ जाएगा, तो उस पर इंडियन लॉ एप्लीकेबल हो गया कि नहीं हो गया। अब अगर वो बाहर भी चला जाता है तो उसको हम उस देश से मांग सकते हैं। उसके लिए हमारे पास एक्स्ट्राडिशन एक्ट है 1962 का, जिसके सेक्शन 34 में ये प्रोविजन है। और ऐसे लोगों के लिए सीआरपीसी में भी सेक्शन 188 और 189 है। तो ये आपका सेक्शन 3, तो सेक्शन 3 के अंदर आप देखिएगा, एक तो एनी पर्सन आपको ध्यान रखना है, दूसरा ये कि उसने भारत में लागू किसी भी कानून के विरुद्ध कोई काम किया है, और तीसरी बात ये कि वो इंडियन लॉ के सबऑर्डिनेट है। अब आ जाए सेक्शन 4, देखिए क्या कह रहा है, extension of the code of extra territorial offences. इसका मतलब 3 और 4 दोनों ही आपका एक्स्ट्रा टेरिटरी की बात कर रहे हैं। The provision of this code apply also to any offence committed by any citizen of India in any place without and beyond India. तो देखो यहाँ पे सिर्फ एक मैंने एप्लीकेबिलिटी बताई है कि इसमें भी सिटीजन इंक्लूड हो गया। भाई सिटीजन तो यहाँ पे भी इंक्लूड है, सिटीजन तो यहाँ पे भी, लेकिन यहाँ सेक्शन 4 के क्लोज फर्स्ट में उन्होंने स्पेशली सिटीजन की बात की है। तो इसका मतलब ये हुआ भारत से बाहर परे किसी स्थान में भारत के नागरिक द्वारा, यानी कि ऑस्ट्रेलिया में, मैं ऑस्ट्रेलिया गया, वहां मैंने जाके कोई ऑफेंस किया, तो पहली बात तो मैं इंडियन सिटीजन हूं, दूसरी बात वहां पे मैंने जो एक्ट किया है वो आईपीसी में एक ऑफेंस है, तो जैसे ही मैं इंडिया में एंटर करूंगा, ले बेटा आजा, इसका मतलब सेक्शन 4 क्लोज 1 में मैं कवर हो जाऊंगा। लेकिन आप देखिएगा एक ऑस्ट्रेलिया वाले ने दूसरे ऑस्ट्रेलिया वाले को मार दिया, मारो भैया मैं क्या प्रॉब्लम, आपको आपका कानून संभालेगा। वहां पे वो हमारा सिटीजन नहीं है और ना ही वो हमारे लॉ से बाउंड है, तो इसका मतलब वो यहाँ कवर नहीं होगा। अब एक एग्जाम्पल यहाँ पे और देखिएगा, बहुत सारे केसेस मिल जाएंगे आपको, इसलिए मैं स्पेशली केसेस पे ध्यान नहीं दे रहा, बहुत एग्जाम्पल मिल जाएंगे आपको। एक्स जो है वो एक अमेरिकन है और उसने मान लीजिए कि 2015 में अमेरिका में ही एक ऑफेंस कर दिया, अमेरिकन लॉ के हिसाब से वो ऑफेंस भी है। उसके बाद 2020 में वो इंडिया में आ गया और यहां पे आके वो इंडियन सिटीजनशिप ले लेता है, तो क्या उस पे, अब तो वो इंडियन है ना हमारा, तो क्या उस पे ये एप्लीकेबल होगा लॉ? नहीं होगा। At the time of commission of the offence अगर वो इंडियन सिटीजन है तो ही वो सेक्शन 4 के क्लोज फर्स्ट में कवर होगा, नहीं तो नहीं होगा। उसके बाद में आप देखिए फिर हमारे पास है Any person on any ship or aircraft registered in India wherever it may be. इसका मतलब अगर कोई ऐसा जहाज, ठीक है, कोई ऐसा एयरक्राफ्ट, वायुयान जिसको बोलते हैं, वो वर्ल्ड में कहीं पे भी हो, वर्ल्ड में कहीं पे भी हो, अगर वो इंडिया में रजिस्टर्ड है और उस पर कोई ऑफेंस हो रहा है, तो इसलिए एनी पर्सन लिखा हुआ है। अब करने वाला चाहे सिटीजन हो चाहे नॉन सिटीजन हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उस पर इंडियन लॉ एप्लीकेबल होगा। अब यहाँ पे क्या है, कई बार ये नहीं लिखा होता कि वो रजिस्टर्ड इंडिया में है, ये लिखा होता है कि इंडियन फ्लैग उस पर लहरा रहा है। तो ऐसी सिचुएशन पर इंडियन फ्लैग उस पर लहरा रहा है तो इसका मतलब वो इंडिया में रजिस्टर्ड है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे जो रजिस्टर्ड वर्ड है इसको आप स्पेशल, स्पेशली आप इस बात को समझें। भाई मान लीजिए कोई चाइनीज कंपनी है, उसने यहाँ पे एक अपनी सबऑर्डिनेट कंपनी बना ली और उस सबऑर्डिनेट कंपनी का काम जो है वो शिपिंग का है, तो इसका मतलब वो कंपनी अब इंडिया में रजिस्टर्ड है और उसने कुछ जहाज़ों को इंडिया में रजिस्टर्ड करवाया है। हमें पता है चाइनीज कंपनी है, लेकिन काम सारा इंडिया में हो रहा है, इंडिया में रजिस्टर्ड है और इंडिया से जहाज़ बाहर जा रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में वो जहाज़ भले ही आप और मेरे को ये पता है कि वो एक चाइनीज कंपनी का है, लेकिन वो इंडिया में रजिस्टर्ड है ना, तो अगर हम यहाँ लिटरल इंटरप्रिटेशन करें, सेक्शन 4 के क्लोज 2 की बात करें, तो ऐसी सिचुएशन में वो आपका सेक्शन 4 में कवर हो जाएगा और वहाँ पे ऑफेंस करने वाले चाहे इंडियन हो, चाहे दोनों में से कोई एक इंडियन हो या दोनों ही नॉन इंडियन हो, भारतीय ना हो, तो भी आपकी आईपीसी एप्लीकेबल हो जाएगी। उसके बाद में देखिएगा थर्ड हमें यह कहता है any person in any place without beyond India committing offence targeting a computer resource located in India. इसका मतलब ये हुआ भारत से परे कहीं पे भी अगर कोई व्यक्ति कोई इंडियन कम मतलब लोकेशन के अंदर, तो इंडियन लोकेशन तो आपकी वही आ गई, वही टेरिटरी वाला सेक्शन 2 के अंदर जो हमें बताइए, जो टेरिटरी है उसमें लोकेटेड कहीं पे भी किसी भी लोकेशन में अगर कोई कंप्यूटर रिसोर्स है और अगर वो उसको टारगेट कर रहा है, यानी कि we are talking about cyber crime, तो आईटी एक्ट आपका बना हुआ है। आईटी एक्ट के अंदर यह सारी बातें डिफाइन की हुई है, तो उसके हिसाब से अगर कोई साइबर क्राइम करता है तो वो भी आपका आईपीसी के अंडर आ जाएगा और उसका भी भारत में लाके उसका ट्रायल हो सकता है। अब बच्चों एक छोटा सा क्वेश्चन हम और डिस्कस करते हैं और आप देखिएगा, आप सोचिएगा कि वो यहाँ किस सेक्शन में कवर होता है। एक्स जो है वो पाकिस्तान में बैठ के और इंडिया में कोई क्राइम कर रहा है, वो पाकिस्तानी है या किसी दूसरी कंट्री का है, इंडियन नहीं है और इंडिया में भी नहीं है, इंडिया से परे किसी कंट्री में बैठा है और इंडिया में ऑफेंस हो रहा है, वो खुद यहाँ पे नहीं है ना, वो यहाँ पे आया लेकिन ऑफेंस यहाँ हो रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में हमारा यहाँ कौन सा सेक्शन एप्लीकेबल होगा? अगर हम बात करें सेक्शन 2 की, तो सेक्शन 2 तो with in territory of India की बात करें तो इसका मतलब ये हुआ कि ये भाई तो पाकिस्तान में बैठा है, या मैं कोई स्पेसिफिकली इंटेंशनली जो है वो पाकिस्तान का नाम नहीं ले रहा हूँ, किसी भी कंट्री में बैठा हुआ, एक एग्जाम्पल लिया है मैंने। मान लीजिए कि वो अमेरिका में बैठा है, कनाडा में, जापान में, चाइना में, कहीं पे भी वो बैठा है, बस वो इंडियन नहीं है, तो इसका मतलब सेक्शन 2 तो एप्लीकेबल ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो इंडिया में नहीं है। सेक्शन 3 में आ जाओ, तो अगर वो पाकिस्तानी है, अमेरिकन है, चाइनीज है, तो ऐसी सिचुएशन में बाउंड बाय इंडियन लॉ भी नहीं है और ऑफेंस भी इंडिया में नहीं हो रहा, तो ऑफेंस इंडिया में नहीं हो रहा तो सेक्शन 2 एप्लीकेबल नहीं है, बाउंड बाय इंडियन लॉ नहीं है, तो इसका मतलब सेक्शन 3 भी एप्लीकेबल नहीं है। अब आ जाओ सेक्शन 4 में, तो सेक्शन 4 के अंदर फर्स्ट क्लोज के अंदर सिटीजन वर्ड है, तो वो सिटीजन भी नहीं है, तो क्लोज 4 में भी नहीं आएगा। अब वो कहीं किसी बिल्डिंग में बैठ के वहां से इंडिया में ऑफेंस करवा रहा है, भाई वो खुद तो नहीं है ना, तो इसका मतलब जो क्लोज सेकंड है आपका, जिसमें किसी, अ, शिप की या किसी एयरक्राफ्ट की बात हो रही है, तो वहां पर भी आपका ये चीज़ कवर नहीं होती। और जो थर्ड आपका क्लोज है कि वो इंडिया से परे कहीं बैठा है और यहाँ किसी कंप्यूटर को टारगेट कर रहा है, किसी कंप्यूटर रिसोर्स को हैक करने की कोशिश कर रहा है, तो वहां पे भी एप्लीकेबल नहीं होगा। अब यहाँ बड़ी मुश्किल हो गई कि एक ऐसा पर्सन जो इंडियन सिटीजन नहीं है, इंडियन लॉ से बाउंड नहीं है, इंडिया से परे किसी कंट्री में वो बैठा है और वहां बैठा बैठा वो ऐसा कोई एक्ट कर रहा है जो इंडिया में उसका इफेक्ट पड़ रहा है, तो क्या ऐसी सिचुएशन में आईपीसी उस पर एप्लीकेबल होगी? अब आज के रेफरेंस में अगर बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ किसी कंप्यूटर के थ्रू वो जुड़ा हुआ है, तो, तो हम उसको सेक्शन 4 में कवर कर सकते हैं कि भैया उसने किसी कंप्यूटर को भी अपने कंट्रोल में लिया है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो फिर आपके आईपीसी का ना सेक्शन 3 एप्लीकेबल हो रहा है, ना सेक्शन 2 एप्लीकेबल हो रहा है, ना सेक्शन 4 एप्लीकेबल हो रहा है, ना ना तो टेरिटरी और ना ही एक्स्ट्रा टेरिटरी। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर अब हमें सेक्शन 5 को समझना पड़ेगा। देखिए सेक्शन 5 क्या कहता है। सेक्शन 5 ये कहता है, nothing in this act shall affect the provisions of any act for punishing Mutiny and desertion of officers, soldiers, sailors और airman in the service of the government of India. भी पहली बात तो ये कि अगर कोई हमारी आर्मी से रिलेटेड है, जल सेना है, वायु सेना है, थल सेना है, किसी भी तरह की अगर हमारी आर्मी है, हमारी डिफेंस है, उनका कोई लॉ है, वहाँ कोई पनिशमेंट है, तो चाहे वो इंडिया में हो चाहे इंडिया से बाहर हो, ना सेक्शन 2 एप्लीकेबल हो रहा है, ना 3 एप्लीकेबल हो रहा है, ना 4 एप्लीकेबल हो रहा है, उनका काम वो जाने। उसके बाद में आप देखिए फिर हमारे पास ये कहता है और the provisions of any special और लोकल लॉ। बस यहां पे आप समझिएगा, अगर कोई स्पेशल लॉ है जिसमें किसी एक्ट को ऑफेंस माना गया है तो वहां पे भी आपके सेक्शन 2, 3 और 4 को प्रूव करना जरूरी नहीं है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं POTA, prevention of terrorism act. इसका मतलब ये हुआ बच्चों, जैसे पहले टाडा था फिर पोटा आया है ना, इस तरह से जो स्पेशल लॉज हैं आपके relating to crime, relating to terrorism in India, तो वहां पे अगर इस तरह के प्रोविजन है कि भले ही आपके सेक्शन 2 में वो चीज़ कवर नहीं हो रही है, 3 में वो कवर नहीं हो रही है, 4 में वो कवर नहीं हो रही है, ऐसी सिचुएशन में भी हम उस तक अपना सिकंजा डाल सकते हैं, एक ऐसे पर्सन तक हम अपना सिकंजा डाल सकते हैं जो इंडिया में नहीं है, इंडिया से बाहर है, जो इंडिया, इंडियन लॉ में उस पर एप्लीकेबल नहीं हो रहा, आईपीसी उस पर एप्लीकेबल नहीं हो रही, तो हम उसको भी गिरफ्तार कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका इंटरपोल की मदद है, हमारा एक्स्ट्रा जो एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी है वो काम करेगी। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे सिचुएशन में आपका जो स्पेशल लॉ है, प्रिवेंटिव लॉ है, वो यहाँ काम करेगा, तो वो सारी की सारी चीज़ें आपके सेक्शन 5 में कवर हो जाएंगी। तो बच्चों ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जब हम एप्लीकेशन की बात करते हैं किसकी, आईपीसी की, तो सेक्शन 2 आ जाएगा, सेक्शन 3 आ जाएगा, सेक्शन 4 आ जाएगा। लेकिन अगर कोई चीज़ सेक्शन 3, 4 और 5, 4 में भी कवर नहीं हो रही, 2, 3, 4 में, तो ऐसी सिचुएशन में सेक्शन 5 जो है जिसमें स्पेशल एक्ट की बात हो रही है या कोई लोकल लॉ है उसकी बात हो रही है, और वो चीज़ अगर वहाँ कवर हो रही है तो फिर आपको 2, 3 और 4 को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। तो जनरली इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं। मैंने कोशिश की है आप लोगों को एक्सप्लेन करने की जितना मुझे समझ में आया। कोई आपको डाउट हो तो हम उसको और आगे डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि आईपीसी जो है वो अपने आप में एक लीगल ग्रामर है जो मैं मानता हूँ। आप आईपीसी में जितना डेप्थ में जाओगे उतना ही आपको समझने को मिलेगा। मैं जब भी आईपीसी पढ़ता हूँ मेरे को कोई ना कोई नई बात ज़रूर मिलती है। काफ़ी साल हो गए इस फील्ड के अंदर, लेकिन फिर भी मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं आईपीसी में परफेक्ट हूँ। कोशिश हमें करनी चाहिए।
आप लोगों ने मुझे सुना, मेरा जो एक्सपीरियंस था इतने सालों का वो मैंने आप सब आप लोगों के साथ शेयर किया। अब अगर आप उसके अंदर अपना एक्सपीरियंस और ऐड करते तो आप मुझसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं। तो कोई हो सकता है कि कोई बात मुझसे रह गई हो, उसे आप ऐड कीजिएगा, अपने नोट्स प्रिपेयर कीजिएगा, क्योंकि आप जुडिशरी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, कोई भी आप लॉ का एग्ज़ाम दे रहे हैं जहां आईपीसी है वहां पे आपका section 2, 3 एंड 4 बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आपकी हेल्प कर पाया हूं इस चैप्टर में। तो इसी तरह से हम आईपीसी के भी कुछ कंसेप्ट जो है, एक होमिसाइड पे मैंने एक पहले वीडियो पोस्ट की थी। अ, अभी कुछ बच्चों ने मुझे territorial extra territorial के बारे में पूछा, तो आ, मेरी कंपनी लॉज की चल रही थी, इन बिटवीन जो है वो मैं ये लेके आया हूँ। इस तरह से वन बाई वन चलती रहेंगी। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको इन वीडियोस की हेल्प मिल रही है। आप भी प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। इतनी सपोर्ट तो आप मेरी कर ही सकते हैं। Thank you students, thank you very much.